सोनेरी धर्ती जठे जठे चांदी रो आस्मान रंग रंगी लो रस भरो मारो प्यारो रादस्तान स्वागत है आपका दूर दशन रादस्तान के विशेश कारकरम इस हफते में रादस्तान जहां एक और रेती ले धोरे हैं तो वहीं किलों और महलों की भवेता मौझूद है हर वर्ष की भाती इस वर्ष भी 27 सितंबर को विश्व परिटन दिवस भवेता और हर्षो लास के साथ मनाया गया शांती और परिटन की थीम के साथ में प्रदेश भर में कई कारकरमा उजित किये गए वहीं परिटकों का विभिन तरह से स्वागत सत्कार और मनुहार भी किया गया आईए नज़र डालते हैं विश्व परिटन दिवस पर प्रदेश भर में हुए इन कारकरमों पर हर साल 27 सितंबर को विश्व परिटन दिवस मनाया जाता है यह एक ऐसा दिन है जब दुनिया भर में परिटन उदियों को भड़ावा देने और इसकी महत्व को समझने के लिए लोगों में जागरुकता फिलाई जाती है इस दिन का उद्श्य परिटन के सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक फायदों को भड़ावा देना है इस वर्ष विश्य परिटन दवस की थीम ट्यूरिजम एंड पीस है यह थीम दुनिया भर में शांती को बनाए रखने पर जोर देती है ताकि परिटन के रास्ते हर देश के लिए खुले रहे और इसे भड़ावा मिले परिटन दिवस परिटन को बड़ावा देने के उदेशे से बनाया जाता है जैपूर में आम तोर परिटक भाई संक्या के अंदर आते हैं और यहां जो हमारे प्रसिद जो पुरातत्तु महत्र की चीजे हैं जैसे कि आमिर महल जो विश्व विरासत सुची में शामिल है जंतर मंतर जो विश्व विरासत सुची में शामिल है हवा महल जिसे लगबग संसार में सबी जो है उसकी फोटो को देख के पैचान लेते हैं इसके अलावा नहरगड है, जैगड है, सिटी पेलेस है, सिटी पेलेस भी एक संगराले है इन सब को देखने के लिए प्रेटक यहां आते हैं और यहां की सांस्कृतिक धरोर के बारे में जानकरी पराप्त करते हैं इसके अलावा बाहर भी जो हैं हमारे किले, हवेलियां, कुंड, बावडियां, मंदिर ये सब चीजें जो हैं मौझूद हैं जिनको परेटक देखकर बहुत आकर्शित होता है और बार बार देखना चाहता है वर्ल्ल टूरिजम डे पर प्रदेश भर के सभी समार्कों पर परेटकों का प्रवेश निशुल्क रखा गया है विश्व परेटन दिवस के अफसर पर परेटन एवं पुरातत्व विभाग की ओर से कई कारिक्रम मायोजित किये गए परेटक सलों पर आने वाले सेलानियों का राजस्थानी ठाट बाट के साथ स्वागत किया गया राजस्थानी जैपुर के आमेर महल, नहारगड फोर्ट, हवा महल, अलबर्ट हॉल, जंतर मंतर पर, कच्ची घोडी, नर्ते, शेहनाई वादन, कालबेलिया नर्ते, रावन हथा वादन, समेत अनेग सांस्कृतिक कारकरमों के साथ माला पहना तिलक लगा कर सतकार किया गय जैपुर अभी बहुत अच्छा लगा है, हम आज ही सुबह यहां पर आये हैं, और काफी हिस्ट्री में इसके बारे में सुना था, बहुत एतिहासिक इस्तल यहां पर इस्तित है, अलबर्ट म्यूजियम है, आमेर फोर्ट है, जैगर फोर्ट है, वैसे भी इसको किलो का शह जैपुरती के लिए मशूर है, हाले में ट्रेवल प्लस लीजर ने अमरिका में वर्ल्ड बेस्ट अवार्ड घोशित किये हैं, इनमें उदैपुर को पूरी दुनिया में सबसे सर्वशेष चेहरों की रैंकिंग में दूसरा स्थान दिया है, वहीं एशिया में उदैपुर नमबर वन रैंकिंग पर है, अंधरास्टी स्तरप पर अपनी खुबसूरती के लिए अलगी तरहां की ख्याती प्राप्त कर चुके उदैपुर को लोग जीलों के नगरी, पूर्व का वेनेस, राजिस्तान का कश्मीर ऐसे अनेक नामों से पुखारते हैं। हरिटेज की हो, चाहें लेक्स की हो, चाहें वो यहां के लोगों की हो, तो हर तरह से हमारी होस्पिचालिटी बहुत अच्छी रही है, इसलिए उदैपुर को यह खिताब मिला है, लेकिन यह खिताब सर्फ यही तक नहीं रुका, उदैपुर ने हर पोर्टल पे अपनी जी उदैपुर को जरूर शामिल करते हैं, और इंडिया में घूमने आते हैं तो राजिस्थान को शामिल करते हैं और राजिस्थान में उदैपुर उनकी लिस्ट में हमेशा ही होता है इतिहासिक विरासत की आभा विखेरते उद्यपुर में कलकल भैती जीले, प्रकर्ती की सौंदरता और अपनी रजवारी शान पर इत्राते महल ज़रोखे इसकी सुंदरता को चार चान लगाते हैं इसी वज़ा से देसी विदेसी परेटक खिचे चले आते हैं परेटन विभाग के आंकडों के अनुसार इस साल अगस्त कुल 11.4 शुन्य लाख परेटक आए जबकि 2023 में पूरे साल 19.9 शुन्य लाख और 2022 में 15.24 लाख परेटक आए इस साल मानसून और छुट्टियों में भी परेटकों की भरमार देखने को मिली हमने काफी सुना था राजस्तान जैपूर उद्यपूर के बारे में तो जैपूर तो हम पहले आलरड़ी विजिट कर चुके थे और उद्यपूर हम कल ही आए यहां पर आकर काफी अच्छा लगा हमें तो जिस तरह से यह अच्छा मिल रहा है और जिस तरह से यहां इसे के लोगों ने कल्चर को संभाल के रखा हुआ तो बहुत ही अच्छी जीज लिए विया दरीवे हैं से मातां दो को ने पांग शोज में से इते बारो देखूर पूंस को से ला वनीज आजियातिक हैं यह के ना चारा है कि लेकिन हमें लगा की यह जो होदव में इसरुिख याह नदी रचाहिया है तो यह यह दो अंच्छा है कुछ कर गुजरने का जजबा हो तो क्या कुछ नहीं किया सफकता के ऐसा ही कर दिखाया है श्रीगंगा अगर के चुटी से गाउं मदेरा की रहने वाली उर्मिला धार्निया ने जैविक खेती को एक नया मुकाम दिया है वहीं जैविक खेती के साथ ही साथ अपने गाओं के रहने वाली अनेक महिलाओं को संबल भी प्रदान किया है जिहां उर्मिला धार्निया इन सभी महिलाओं को ना कियो रोजगार दे रही है बलकि जैविक ख के वारे में प्रशिक्षन भी दे रही हैं आई देखते हैं ओर्मिला धार्निया की ये खास रिपोर्ट आम तोर पर जहां गाओं में महिलाएं चूले चौके तक सिमिट कर रह जाती हैं वहीं श्री गंगानगर जिले के एक छोटी से गाओं मदेरा की उर्मिला धार्निया ने अपने होसलों को उड़ान दी है अपने पती के कंदे से कंदा मिलाते हुए कृषी में लगातार नवाचार कर जैविक खेती की नई तकनिकों का इस्तमाल कर रही हैं उर्मिला धार्निया पुर्मिला ने ना केवल खेती के शेत्र में नवाचार किये बलकि जरुरतमन्द महिलाओं के लिए सहारा बनने का भी काम किया है अगर पेड़ होंगे तो अगर बचा होगा इससे नहीं तो घर में इतनी बिशन होनी है कि अब भी जो कह रहे हैं लोग नो तपा नो तपा की बजाए है लो तपा बन जाएगा एक दिन तो पेड़ भी हमें जरूरी है इसलिए हमने पेड़ भी बहुत सारे लगाए हैं आप देख रहे हो आप इसको फोटो अगर आप जहां तक आपका केमरा जाता है देखे पेड़ी पेड़ नजराएंगे पहले इस एरिया में एक एरिया में भी नहीं था और यहां जब लोगों को पेड़ों की बात करते थे हम पहले तो लोग मजाक उड़ाते थे क्या पेड़ क्योंकि पेड़ फसले नहीं होने देते उनकी सोच यह थी और आज हमें देखके लोगों ने भी पेड़ लगाने शुरू कर दिया है पूर्मिला बताती है कि इस मुकाम पर पहुँचना आसा नहीं था उन्होंने बताया कि जब वे शादी के बाद पहली बार खेत में आई तो यहां रेत के बड़े-बड़े टीले थे बच्चों की शिक्षा के लिए वे गाउं से श्री गंगनगर शहर में आ गए परन्तु जब बच्चों की पढ़ाई पूरी हो गई तो वापस वे गाउं आ गई और खेती में नवाचार करने का विचार आया करीब 27 बिगा जमीन पर उनके खेत में गेहूं, सरसों, चने सहित, किन्नू, माल्टा और चिकू की जैविक विदी से खेती की जाती है उर्मिला के पती का कहना है कि उन्हें कई सरकारी योजनाओं जैसे सोलर, स्प्रिंकलर, केचु अखाद, पाइपलाइन आदी का लाब मिला है जिससे उन्हें खेती बाड़ी में काफी साहता मिली है उर्मिला के इसी जजबे के चलते उन्हें कई मंचों पर सम्मानित किया राच चुका है उनके सम्मानित होने का सिलसिला लगातार जारी है उर्मिला को 2023 में क्रशक पुरसकार, भारती जैविक किसान उत्पादक संग और International Institute of Advanced Agriculture Skills Development से 2022 में सम्मानित किया गया इसके अलावा क्रिशे विभाग द्वारा आयोजित रादस्तान किसान महौसव में भी उर्मिला को सम्मानित किया गया बाग जैसे माल्टा मौसमी का बाग भी है बाकी फ्रूट्स के सारे प्रेड़ है और चना है जो सीजन जाद आता है अभी कपास है गवार है यह सारे टोटल जो ट्रेडिशनल खेती है वो भी इसी के साथ करी रहे हैं सरकार यह जनां को में फाइदा मिलता है सोलर है यह चीज है कि सरकार की यह जना में मिल रही है जैसे हमने केंजवा खाद बनाई यह तो उसमें भी हमें help मिली थी उनकी और आगे बीच मुझे लगता काफी उम्मीद्य है सरकार काफी help करते हैं उर्मिला धार्नियाग ने ना केवल खेती की शेत्र में नवाचार किये हैं बलकि जरुरतमन महिलाओं के लिए सहरा बनने का भी काम किया है उनका कहना है कि उनके गाओं में बहुत से ऐसी महिलाएं हैं जो आर्थिक रूप से काफी कमजोर हैं उर्मिला ऐसी महिलाओं को अपने खेत में रोजगार देती है और उनके लिए एक सहरा बनने का प्रयास करती है उर्मिला धार्निया इस प्रकार नाकेवल एक नवाचार की मिसाल है अपितु लोगों के लिए संबल देने की भी एक नई पराकाश्ठा सावित कर रही है दूर्दिशन समाचार जैपूर रेल्वे सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए रेल मंत्री अश्वनी वैशनव द्वारा रादस्तान के सवाई मादूपूर में कवच 4.0 की शुरुवात की गई इस सफल परिक्षन के बाद कवच 4.0 को अन्य रेल्वे सिष्णों पर लागू किया जाएगा रेल्वे सिष्णों की मजबूती और सुरक्षा प्रनाली को और मजबूत करने के लिए कवच 4.0 कारगर साबित होगा आई देखते हैं कवच 4.0 पे हमारी एक खास रिपोर्ट भारतिय रेल्वे अपने यात्रियों की सुरक्षा को देखते हुए कवच नाम की एक हाई-टेक सुरक्षा प्रनाली विक्सित की है कवच सिस्टम एक प्रकार का स्वच्छालित ट्रेन सुरक्षा तंत्र है जो ट्रेनों के बीच टकराव की संभावना को कम करने के लिए डिजाइन किया गया है कवच सिस्टम का उद्यश्य है कि ट्रेने अपने तै मार्गों पर सुरक्षित तरीके से चल सकें और किसी भी इमर्जेंसी दुरगटना से बचा जा सके कि ट्रेलवे की सुरक्षा के लिए कवच एक बहुती बड़ा डेवलप्मेंट है जिस पे किछले कई वर्षों से बहुत अच्छा प्रयास चल रहा था तो 16 जुलाई गत 16 जुलाई 2024 को कवच का 4.4 वर्जिन याने वर्जिन 4.2 जैसे डेवलप्मेंट होता है तो ने ने वर्जिन साते हैं तो कवच का वर्जिन 4.2 फाइनल हुआ था, फ्रीज हुआ था, अप्रूव हुआ था, RDS की तरफ से अप्रूवल हुआ था उसका पहला इंस्टोलेशन सभाई माधोपूर से कोटा आगे नाबदा तक वो कम्प्लीट हुआ है कवच प्रणाली का सफल परिक्षन सभाई माधोपूर से कोटा के बीच 108 किलोमीटर की दूरी में किया गया यह देश का पहला रेलवे ट्रेक है जहां इसे लागू किया गया है अधर परिक्षी दौरा मोबाइल वैन यूनित जो बनाई गई है जिसे लुको आमने रेल रचक दलना का नाम लिखा है यह हमें रेल मंत्राले से निर्देश मिलेते हैं कि जो एक्सिजेंट्स होती है कभी जो माइनर होती है या मीजियम लिवल के एक्सिजिगन होती है इसको ध्यान में रखते हुए है यह हमने पहली बार भारती रेलवे में मोबाइल इनुट रेलक्षा दल के नाम से लॉंच की है पूरे उत्तर पश्री मेलवे के चार जगों पे हमने इनको लोकेट किया है सुदेट कहीं भी उत्तर पश्री मेलवे के 16 अधिकार में अगर कोई घटना हो तो वहाँ पर यह मोबाइल इनुट पहुंच सकती है हमारे रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स और यांत्रिक विभाग के जो टीम होती है उनमें छे लोगों की एक टीम मराई गई है उनको हमने गोलडे के अंधर जो है ऐगार कि एक गंटे के अंदर जो है हम कितना रेस्क्यू का काम कर सकते हैं अगर को इमालीज़ प्सेंजर ट्रेन का इस तरह को आधि को एक घंडे के अंदर थस्ट जो बना रहता है वह बहुत खिर अगर हम पैसेंजर को समय को रिश्ट्यू आरे पहुंचा सके उसी को ध्यानम रखते हुए हमने इस पर एक्पेंट ऐसे रखे हैं जो कि पोटेबल हो कैरी की जा सकते हैं जो कि हैड्रॉलिक ऑपरेटेड है या जो ड्रिल मशीन से जो कटिंग मशीन से उन्हें इस तरह के रखी हैं साथ ही साथ अगर वहां पर लाइट की व रेलवे ने कवच 4.0 के तहट एक ऐसा स्वाचालिट सिस्टम तयार किया है जिसमें ट्रेन की निर्धारित स्पीड से 2 km प्रति घंटा से अधिकी स्पीड होने पर कवच ओवर स्पीड अलाम बचाएगा ट्रेन की निर्धारित स्पीड से 5 किलोमीटर प्रती घंटा से ज़ादा होने पर आटोमेटिक ब्रेक लग जाएंगे वहीं ट्रेन की निर्धारित स्पीड से 9 किलोमीटर प्रती घंटा से ज़ादा होने पर इमरजेंसी ब्रेक लग जाएंगे रेल्वे के अनुस्वार कबच सिस्टम ट्रेन हाथसों को रोकने में मदद करेगा और रेल यात्रा को सुरक्षेत और सुविधा जनक बनाएगा कहते हैं होसले लकीरों और हातों के महताज नहीं होते लोकि होसले हिम्मस से आते हैं इश्वर ने भले ही सिस्टी को हात और उंगले नहीं दी हों परन्तु होसला भरपूर दिया है हम बात करें हैं अजमेर की सिस्टी अरोडा की 28 वर्षे सिस्टी ना क्योल पैरालंपिक है बलकि युवाओं के लिए एक होसले की मिसाल भी है आई देखते हैं सिस्टी अरोडा की ये प्रेड़ कहाने आत्मविश्वास की नई परिभाषा बनकर सामने आई हैं अजमेर की 28 वर्षे शूटर सिस्टी अरोडा सिस्टी एक ऐसी शूटर है जिनके ना सीधा हाथ है ना हतेली है वहीं उंगलियां भी पूरी नहीं है मेडिकल डिपार्टमेंट द्वारा सिस्टी को 90 प्रतिशत डिसेबल घोशित किया गया है लेकिन सिस्टी ने अपने होसले से हर मुश्किल को अपने कदमों में चुका दिया है वे तेज गती से लैपटॉप भी चलाती हैं तो पिस्टल से शूटिंग भी करती हैं मेहंदी लगाने का हुना रखने वाली स्रिश्टी डिजाइनिंग और एड़िटाइजनिंग कमपनी में काम भी करती है और मैंने रिसेंटली अभी सेलेक्शन ट्राइल हुआ था पैरलम्पिक सेलेक्शन ट्राइल 2 और 3 उसमें मैंने फर्स्ट रैंक आया था और उसके अलावा मैंने नैशनल में टीम इवेंट में व्रॉंज मेडल जीता है 10 मीटर एर पिस्टल शूटिंग में वोमन SH1 क्याटिगरी में और मैं शूटिंग में पिछले डेर साल से हूँ मेरे मुमी मपः ने हुजँ हमेशा से बच्पन से काफी सपॉर्ट किया है और काफी मोटिवेट किया है कि यह चीज कभी बीच में नहीं आनी चाहिए डांस में और इसके अलावा मैंने महन्दी मे डिप्लोमा किया है अम्प्यूटर्स में किया है लड़की सिक्रण करती है स्रिष्टी के माता पिता ने उन्हें शुरू से ही डिसेबल नहीं बलकि डिफरेंट एबल बनना सिखाया है स्रिष्टी कहती हैं कि मा ही उनकी सबसे बड़ी शिक्षक है उनके पिता शैलेंद अरोडा उनके लिए अच्छे कोच खोजने का काम करते हैं तो वही मा किरन उनके लिए यूटूब पर नए नए रोचक तरीके और तखनीकों को ढूणने का काम करती हैं और मेरे मापक हमेशा से मुझे सपोर्ट रहा है और मोटिवेशन रहा है कि आगे से आगे मुझे करते रहना है कभी रुखना नहीं है यह सोचकर कि यह डिसेबिलिटी है पर इसे डिफरेंटली एबल समझ कर आगे बढ़ते जाने हैं अभी 2022 में हम लोग मत्रा गए थे वहां पर कोई मिले थे किशन गूजर करके उन्होंने बोला कि इससे पूचा कि अब कौन सी क्लास में हो तो इसने बोला मेरेको तो जो जोब करते वे टाइम हो गया और अब मैं स्पाइकर लाइब स्टाइल में काम कर रही हूँ तो उन्होंने बोला कि पैरा स्पोर्ट्स में क्यों नहीं जाते हो तो हमने इससे पूचा तो इसने एगरी हो गई है कि भई ठीक है आप बोल रहा हो तो मैं खेल लूँगी तो फिर हमने का गेम देख ले तेरा कौन सा खे प्राइब में ली इसने और अब यह यहां पे आजमेर में कर रही है और ओनलाइन कोचिंग नहीवाडी के शिरी विजै कुमार से ले रही है और श्रश्टी को बच्पन से ही श्रश्टी है और उसको जब बच्पन में गोदी में लेती थी मैं तो मुझे बहुत तक्लीफ ह कि अजिदे कैम कर्ते थी तो वह करने यह पाती थी, तो मैं उसको ऑपनी गोदी में बढ़नी पटाकर इसंकoked करके उसको लिखवाती थी गोदी में लेकर तब आूल के लिख पाती थी और जब वह ऑटो से स्कूल करती थी तभी उसको बहुत दिक्क्त आती स्रिष्ट्री अजमेर के साथ रेवाडी में रहने वाले कोच विजय से कोचिंग के लिए मार्ग दश्न लेती हैं कभी वे रेवाडी चली जाती हैं तो कभी उनके कोच अजमेर आकर उनको शूटिंग के टिप्स देते हैं वहीं स्रिष्ट्री को ऑनलाइन कोचिंग भी उपलब्द करवाते हैं अजमेर की स्रिष्टी अरोडा पैरलंपिक खेलों में हिस्सा ले चुकी है स्रिष्टी ने पैरलंपिक खेलों में टीम इवेंट में कांसे पतक और भारती टीम के लिए आयोजत सेलेक्शन ट्रायल में पहला स्थान हाजिल किया था स्रिष्टी की इच्छा है कि वे भारत के लिए गोल्ड ले लेकर आएं विरो रिपोर्ट दूर्दशन समाचार जैपुर शायद ही कोई होगा जो सुप्रसित गायग मुकेश के गीतों से अन्भिग्य होगा मुकेश के गीत मेरा जूता है जापानी और कहीं दूर जब दिन धल जाए हमारे दिलों दुमाग में बसे हुए हैं ऐसे ही शाम सजाई गई जैपुर में उन्नी सी मुकेश नाइट में कायस समाज सेव संसान दौरा मुकेश के पुर्णतिती पर उनको श्रद्ध सुमन सरूप में संगीटों की ये शाम सजाई इसमें का लाकारों दौरा मुकेश के गीतों की प्रस्तुति दी घई आई देखते हैं इस संगीत की शाम में किस परकार गायकों द्वारा मुकेश को श्रद्धा सुमन आर्पित किये गए मैंन हमारे सांज सगारे देखे रापों सबने सच ये नहीं ओगे दिया नहीं तो भी जाने ना तो भी जाने ना मैंन हमारे सांज सगारे देखे रापों सबने सच ये गई ओवे जा रखी ओई जाने ना कोई जाने ना कोई जाने ना कोई जाने ना एक बहारा खसन अपने किसमत ते ले कुछ ऐसे थी के पिर रूर गया कोई जाने ना कोई जाने ना कोई जाने ना जाने ना अजाने पिर देखे ये ना होता तो कुछ दूसरा गम होना था मैं तो हूँ जिसे हर हान मैं बस रोना था मुस्कुरा था भी अगर कोई जाने ना अपने किसमत ते की कुछ ऐसी थी के दिल तूट गया कहते हैं किताबे समाज और आम जीवन का प्रतिवम होती हैं ऐसी ही किताब है कासे का सूरज सोने का चांद नसीम नकवी दौरा लिखी गई किताब आम जीवन की सच्चाई को दरशाती है नसीम नकवी जाने माने लेखक हैं जो हिंदी अंग्रेजी के साथ उर्दू पे समान अधिकार रखते हैं देश के शीष नित्यत्यों के अनेकाने की विदेश दौरों में नसीम नकवी प्रतनेदी मंडल में शामिल रहे और अपने अनुभवों को नसीम नकवी द्वारा इस किताब में साजा किया गया है नसीम नकवी द्वारा कास्ते का सूरज सोने का चान रुस्तम मिन्नु मिया आखरी कहानी तौ का आधी शीषक के साथ में अपनी कहानियों को इस किताब की रूप में पिरोया गया है नकवी साब लिखते हैं कि मगर मैंने जान लेवा ठंड में गरम चाय के कुलर से गर्मी चुराने की कोशिच की है वहीं भीशन गर्मी में गर्म कब से गर्मी को मानने की कोशिच कर रहे लोगों के जीवन में भी जाकने का प्रयास किया है अनुभवों की संकलित श्रिंखला कासे का सुरज सोने के चांद को आप भी पढ़कर जीवन के अनुभव और समाज की सत्यत आप से रूबरू हो सकते हैं तो ये था इस अफते का विशेश जहार्चोलास के साथ में परिटन और शांति की थीम के साथ विश्यो परिटन दिवस प्रदेश भर में मनाया गया वहें दूसरी और कवच 4.0 का रेलवे द्वारा प्रदेश में सफल परिक्षन किया गया आपने देखी उर्मिला की प्रेड़ कहानी वहें अपने होसले के बल पर किस प्रकार स्ष्टी ने हर मुश्किलों को आसान कर दिखाया अगले सब्ता फिर लोटेंगे आपके बीच नए कहानियों के साथ में नए उत्सवों के साथ में और प्रदेश में होने वारे इन कारिक्रमों को लेकर तब तक के लिए हम को दीजिए जाज़त नमस्कार